हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माई यूटूब चैनल, मैं हूँ डॉक्टर कावेरी हालदार और आज मैं आपको बताऊंगी कुछ ऐसी मेडिसिन्स जिसको आप अपने घर पे रखकर कभी भी होने वाली हेल्थ इशूज में यूज कर सकते हैं ये मेडिसिन्स बहुत ही असरदार है और कोई इसके साइड इफेक्ट नहीं है ये मेडिसिन्स बच्चे भी ले सकते हैं, बड़े भी ले सकते हैं और बूड़े भी ले सकते हैं जैसा कि आजकल हर घर में बिमार, कोई नो कोई बिमार पढ़ जाता है बिमारी बहुत कॉमन हो गई है और हम छोटी छोटी बिमारी के लिए डॉक्टर के पास में जाते हैं या अपने घर पे ही रखी हुई कुछ मैडिसिन को यह लेते हैं जैसे पैरासिटोमो, सिट्रीजिन, आइबरू पैरा इस तरह की मैडिसिन्स हम अपनी डेली लाइफ में यूज करते रहते हैं जिसके साइड इफेक्ट भी होते हैं और अगर नहीं करें डॉक्टर के पास जाते हैं तो अच्छा लंबा खासा बिल बन जाता है हमारा सिप एक छोटी सी सर्दी या खासी के लिए या बुखार के लिए तो आज मैं आपको ऐसी कुछ मेडिसिन्स बताऊंगी जिसके कोई साइड इफेक्ट नहीं है जो आपकी बोडी की इम्मुनिटी पावर को और बूस्ट कर देगी साथ में बजट फ्रेंडली भी है बिलकुल सस्ती और बढ़िया दवा ये होवे बेती की कुछ दवाएं हैं जिनको आप अपने घर में एमेजनसी यूज के लिए रख सकते हैं अगर आपको कभी सर्दी हो गई, खासी हो गई, बुखार आ गया तो इस कंडिशन में ये मेडिसन बेस्ट होती है अब आपको पेंट किलर, एंटिवाटिक्स और कभ सिरफ की जरुवत नहीं पड़ेगी तो आगे शुरू करते हैं जानते हैं वो मेडिसन कौन सी है जिसको आप अपने घर पे रखके डेली लाइट में होने वाले हेल्थ इशूस, हेल्थ प्रॉब्लम को सॉल्ब कर पाएंगे तो इसमें सबसे पहली मेडिसन आती है एकोनाइट एकोनाइट बहुत ही अच्छी मेडिसन है इस मेडिसन के मैंने पहले भी वीडियो बना चुके हैं यह मेडिसन अगर आप जैसे ठंड में घुमके आ रहे हैं या आप को बारिश की कुछ बूदे लग गई हो और आपको बुखार आ गया हो बुखार आने के बाद में आपको सर्दी भी हो गई हो तो इस कंडिशन में यह मेडिसन बहुत ही अच्छा पक्त कती है इस कंडिशन में आप इस मेडिसन की 30 या 200 पोटेंसी बार बार लें एक ए घंटे में रिपीट करें तो आपकी सर्दी और बुखार पूरी तरीके से ठीक हो जाएगा साथ में यह आपके डर को भी दूर कर दी है जैसा कि कोरोना अभी चल रहा है तो हर किसी के मन में यह डर बैठा हुआ है कि कहीं हमें कोरोना तो नहीं हो गया तो साथ में यह आपके बुखार को तो दूर करेगी और आपके डर को भी दूर कर देगी इसमें अगली मेडिसिन आती है बेलाडोना बहुत ही एफेक्टिव मेडिसिन है बेलाडोना अगर आपको अचानक बुखार आ जाए और बुखार इतना तेज की पूरा बदन गर्म हो जाए साथ में चहरा तम-तमाया बिल्कुल लाल दिखें आखे लाल दिखें ये मेडिसिन आप बिल्कुल ले सकते हैं 30 या 200 पोटेंसी में एक एक घंटे में इसको भी रिपीट करिए आपकी प्रॉब्लम पूरी तरीके से सॉल्फ हो जाएगी इसमें अगली मेडिसिन की बात करते हैं ब्राइनिया बेस्ट मेडिसिन है ये अगर पुखार के साथ में आपको सुखी खासी हो रही हो साथ में आपके जो चेस्ट है वहाँ पर सूई जैसी स्चुबने का दर्द होने लगता है तो ये मेडिसिन उस कंडिशन में बहुत इच्छा गाम करती है साथ में प्याज भी बहुत जादा लगती है बारबर पानी पीने का मन करता है अगर इस तो रता का बुखार आपको हो जाता है तो ब्राइणी आप ले सकते हैं इसमें अगली medicine की बात करते हैं जैलसीमिएम बहुत ही अच्छी medicine है जैलसीमिएम अगर आपको बुखार के साथ में नाक से पतला तेज जलन वाला पानी निकले होजाता है ना जुखाम जिसको कहते हैं नाक से लगातार पानी आता रहता है जलने लगता है वैसा वाला अगर वो आपको हो जाए तो आप जेल सीमियम ले सकते हैं बहुत इच्छी मेडिसीन है और इन सब ही medicine के कोई भी side effect नहीं है इसमें अगली medicine की बात करते हैं यूपिटोरियम पर best medicine है अगर आपको बुखार के साथ में बिलकुत बदन तूटने वाला दर्द हो हड्डियों में तीज दर्द आपके muscles में बहुत जादा दर्द अगर इस तरह का बुखार आपको है तो यूपिटोरियम बहुत अच्छी medicine है साथ में अगर आपको malaria भी होगा तो ये उसको भी दूर कर देगी अगर आपने टेस्ट नहीं करवाया है आपको नहीं बता तो आपके malaria को ये medicine आप लेते रहेंगे तो दूर हो जाएगी तो सोची आपको कितने painful injections से इस दवा ने बचा लिया इसमें अगली medicine की बात करते हैं जो अभी सब की फैबरेट है आर्सिनिक अलबा आर्सिनिक अलबम बेस्ट मेडिसिन है आईश मंत्राले ने भी इसको अभी सब जगा फैला दिया है आईश मंत्राले भी इस पर बात कर रहा है टीवी न्यूज हर जगा अर्सिनिक अलबम चाही हुई है कोरोना के डर्व को दूर करने के साथ ये आपके बुखार और सहदी को भी दूर कर देती है बुखार में जब आपके नाव से पतला पानी आए बिल्कुल छील देने वाला साथ में बार बार चीके आए आपको ते इस मेडिसिन का आप यूज कर सकते हैं ये सब ही मेडिसिन बहुत ही किफायती प्राइस में आपको मिल जाएंगी और आप घर पे इसको लंबे टाइम तक स्टोर कर सकते हैं आपके बच्चे या आप या बूडे घर में जो भी हो वो इस दवा को यूज कर सकते हैं इस दवा की कोई साइड इफेक्ट नहीं है और ये आपकी इम्मिनिटी को बूस्ट करने के साथ आपको हैल्दी भी बनाएगा मतलब दोबारा आपके बिमार पढ़ने के चांसे बहुत कम हो जाते हैं I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा और इस वीडियो में जो जानकारी मिली है आप उसको यूज करेंगी आप अपने घरों में इन दवा को रखेंगी और अपने डेली लाइफ में आने वाली हैल्थ इशूज को इस दवा के साथ में सॉल्ब करेंगे अगर आज का ये वीडियो में आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें थैंक यू